उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में सरयू पार का इलाका, जिसमें सिद्धार्थनगर, बस्ती, गोरखपुर, महाराजगंज, ये काफ़ी एक बड़ा इलाका आता है।
जी।
ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है राजनीति की दृष्टि से, चुनाव की दृष्टि से।
जी जी।
और इसी इलाके से हरिशंकर तिवारी नाम के एक जो नेता हैं, उनका परिवार, उनके बेटे, ये लोग कल दल बल के साथ अपने समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए और इन्होंने अखिलेश यादव का साथ पकड़ लिया है।
जी।
इस मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ हैं सिद्धार्थनगर से श्री बदरे आलम जी, जो कानून के ज्ञाता हैं, एलएलबी की डिग्री है इनके पास, लेकिन सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर ज़्यादा जाने जाते हैं और ये एक स्वतंत्रता सेनानी परिवार से है। इनका परिवार में इनके पिताजी स्वतंत्रता सेनानी थे और ये काफ़ी सक्रिय रहते हैं इलाके में। ये बताइए बदरे आलम जी, ये जो हरिशंकर तिवारी का परिवार शामिल हुआ समाजवादी पार्टी में, इसका ये पाँच छह जिलों की राजनीति में क्या असर पड़ेगा?
ये अखिलेश जी को लिए बहुत फ़ायदेमंद का काम हुआ है कल। हाता के नाम से गोरखपुर में मशहूर है हरिशंकर तिवारी जी का हाता। और इनके समाजवादी पार्टी में शामिल होने से गोरखपुर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, बस्ती, बलरामपुर, गोंडा, श्रावस्ती और पूर्वी उत्तर प्रदेश के और ज़िलों में अखिलेश यादव जी को समाजवादी पार्टी को बड़ा लाभ होने वाला है।
नहीं, क्यों लाभ मिलेगा? हरिशंकर तिवारी जी में ऐसी क्या खूबी है या उनके परिवार में?
लाभ एक तो यह है कि ये लंबी बड़ी पृष्ठभूमि के लोग हैं और मजबूत लोग हैं। हमेशा एमएलए, एमपी इस तरह से हर पदों पर इनके घर के लोग रहे हैं और दूसरे समाज में इनका अच्छा छाप है, ख़ासतौर से ब्राह्मण समाज में के लिए तो ये है, समाजवादी पार्टी के लिए मैं कहूँगा मास्टर स्ट्रोक है उस इलाके में। और ये समाजवादी पार्टी के लिए उस क्षेत्र में बहुत ही फायदेमंद है।
और इससे बहुजन समाज पार्टी चूंकि इन्होंने छोड़ा है तो बहुजन समाज पार्टी का कितना नुकसान होगा इससे?
जी। बहुजन समाज पार्टी तो सच पूछा जाए तो इस इलाके ही में नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में चर्चा से बाहर हो रही है।
जबकि बहुजन समाज पार्टी तो ब्राह्मणों के लिए खास करके अभियान चला रही थी सतीश मिश्रा जी के माध्यम से।
उसका कोई प्रभाव नहीं है।
हम्म। तो ये जो लाभ आपको मिलेगा आ, कहना है कि इनको अखिलेश यादव को या समाजवादी पार्टी को तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कितनी बड़ी चुनौती है?
हम्म। भारतीय जनता पार्टी के लिए भी चुनौती है और माननीय मुख्यमंत्री yogiadityanath जी के लिए भी चुनौती है, व्यक्तिगत चुनौती है।
व्यक्तिगत कैसे,
ये, ये शक्तिशाली है, बहुत शक्तिशाली हैं तिवारी जी का परिवार। अगर इनको वो ताकत मिल जाए तो ये बड़ा खेल कर सकते हैं।
किस तरह का बड़ा खेल?
राजनीतिक खेल मतलब जिस तरह से कोई मुकाबला करना चाहे उस तरह से मुकाबला कर लेंगे, वोटों में भी डंडे में भी।
<laughs> अच्छा, मतलब जनबल और धनबल के साथ साथ वो भी है।
नहीं मैं मतलब हाँ, और ये खास तौर से बात यह है कि तिवारी जी जिसके दरवाजे पर बैठ जाएँगे उसको उठने नहीं देंगे, उठने मतलब उसको पकड़ ही लेंगे, अपना बना ही लेंगे, ऐसा मेरा मानना है।
एक सवाल आपसे और हम करना चाहेंगे कि चूँकि आप उस इलाके में रहते हैं और वो इलाका एक दृश्य और बहुत महत्वपूर्ण है, खलीलाबाद बस्ती वो पूरा जो है, कबीर, संत कबीर भी वहाँ रहे, बुनकरों का भी इलाका है और मुस्लिम समुदाय भी वहाँ अच्छी खासी संख्या में है।
जी। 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 जी।
वहाँ मुस्लिम समुदाय के दिमाग में इस समय क्या बातें आ रही हैं चुनाव को लेके?
मुस्लिम समुदाय तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एकदम लामबंद है और अखिलेश यादव जी के साथ है।
नहीं तो कांग्रेस भी मैदान में है।
कांग्रेस पार्टी की राइजिंग है और कांग्रेस पार्टी में जो प्रियंका जी की जो है उत्तर प्रदेश में जो दौरा, उसका पॉजिटिव असर गया है, लेकिन वो सीटों में कितना तब्दील होगा ये बहुसंख्यक समाज पर डिपेंड करता है। बहुसंख्यक समाज अगर प्रियंका जी के साथ या कांग्रेस पार्टी के साथ अगर आए तो उनको अल्पसंख्यक समाज आज वोट दे सकता है।
तो यानी माइनॉरिटीज के दिमाग में यही होगा कि जिधर बहुसंख्यक समाज भाजपा के मुकाबले जिस पार्टी को चुनेगा उधर ही वो भी जाना चाहेगा।
हाँ, जाहिर बात है, अल्पसंख्यक तो अल्पसंख्यक होता है, उसे बहुसंख्यक समाज के साथ रहना।
अच्छा, क्या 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 आपको लगता है कि इन पाँच सात सालों में कुछ विशेष परेशानियाँ हुई हैं अल्पसंख्यक समाज को?
देखिए, खास परेशानी तो मैं ऐसा नहीं कह सकता, बस ये इनका जो वातावरण जो राजनीतिक बयान देते रहते हैं, जो दूषित करते रहते हैं, ये सबसे खतरनाक बात है। जो समाज का विभाजन होता है, जो समाज में जो जनता के बीच में जो नफरत की बीज बोया जा रहा है, ये नुकसानदेह है। वरना सरकार तो सरकार है, संविधान से चलती है, सिस्टम से चलती है। जो लाभ जो है जो सबको होगा तो हम मुसलमानों को भी होगा, लाभ नुकसान देश को होगा तो मुसलमानों का भी होगा नुकसान। जैसे हवाई जहाज़ बेच रहे हैं, हवाई अड्डा बेच रहे हैं, ट्रेन बेच रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, तो आ, उसमें हमारा भी नुकसान है, पूरे मुल्क का नुकसान है।
<laughs> सही कह रहे हैं।
हाँ,
इसमें तो भाई ये जो सरकार की आर्थिक नीतियाँ हैं, चाहे नोटबंदी हो और चाहे ये लॉकडाउन हो या और बहुत सारे जो नुकसान है या फायदा है, वो तो भाई जो हो, सबको होगा, वो मुस्लिम कम्युनिटी को सबको।
मुस्लिम समाज को देखिए, योगी जी या मोदी जी या भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस, मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना छोड़ दे तो हमको उनको दे, मुसलमान समाज को उनको वोट देने में क्या दिक्कत है?
सही कह रहे हैं आप।
योगी जी, मोदी जी ने जो है टॉयलेट दिया, मुसलमानों के घर में भी लगा। बिजली उन्होंने पहुंचाई, जो जो मुसलमान गांव विद्युतीकरण नहीं हुए वो भी हुआ। गैस सिलेंडर उन्होंने भेजवाया, सबको मिला। राशन भेजवाएंगे, सबको मिलेगा। मामला तो सब वो हो रहा है, लेकिन जो सबसे बड़ा नुकसान है समाज में विभाजन, समाज के बीच में नफरत, ये मुल्क के लिए नुकसानदेह है, ये समाज के लिए नुकसानदेह है।
और इसीलिए जो अल्पसंख्यक इनसे दूर भागते हैं।
भागते इसी वजह से। मेरा इलाका जो है सतहत्तर में माधव प्रसाद त्रिपाठी जी जो जनसंघ के नेता रहे हैं, नेता विरोधी दल रहे हैं, जब जनता पार्टी के हैसियत से हमारे लोकसभा क्षेत्र डुमरियागंज में आए, मुसलमानों ने 80 परसेंट उनको मतदान किया।
हाँ हाँ।
मेरे बूथ से सब एक तरफा वोट उनको मिला। बात यह है, आप सकारात्मक मुद्दा लेकर के आइए ना। आपका चेहरे में, भाजपा के चेहरे में कोई सींग ऊंग थोड़ा ना लगे कि हमको मारने जा रहे हैं, या बहुत खूब बदसूरत थोड़ा ना है भाजपा के लोग, बस विचार खराब है उनका।
चलिए, विचार खराब है इसलिए आप लोग नापसंद करते हैं।
हाँ,
आपका बहुत बहुत धन्यवाद बदरे आलम जी। आपने जो सरयू पार का पूर्वांचल का सरयू पार वाला इलाका है, बलरामपुर से लेके और गोरखपुर और महाराजगंज की तरफ, यहाँ की राजनीति में जो अभी एक हाल ही में नया परिवर्तन आया, हरिशंकर तिवारी का परिवार जो समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ा, उसके क्या परिणाम होंगे, उसका क्या नफा नुकसान होगा किसको, इसकी जानकारी आपने दी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।
बहुत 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 शुक्रिया आपका, आपने हमको आमंत्रित किया।
सुनने के लिए शुक्रिया। पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें और मित्रों से शेयर भी करें। अपनी टिप्पणी लिखें और नियमित वीडियो अपडेट पाने के लिए Media Swaraj यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जय जगत।